नमस्कार, मैं hokamdev. दोस्तों, ये इमेज देखिए, इसमें बहुत सारे डेटा लिखे हुए हैं तमाम देशों के, जिसमें जीडीपी है, पर कैपिटा इनकम जैसी जानकारियां मौजूद है। आप भी नज़र दौड़ाइएगा। इन डेटा को देखकर मुझे एक बात पता चली है कि जी ट्वेंटी का सबसे गरीब देश भारत नज़र आ रहा है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी इसके मुखिया हैं। ये बात तो आप सभी को पता है। तो आप खुद डेटा देखिए और अगर मैं गलत रहूं तो मुझे करेक्ट करने की कोशिश ज़रूर कीजिएगा। चलिए अब हम दूसरी खबर की ओर आ जाते हैं। तो सत्यजीत रे की कालजयी फिल्म पाथेर पांचाली की स्क्रीनिंग का विरोध हो रहा है। कारण फिल्म के नाम में पांचाली है, इसे असली पांचाली का अपमान कहा जा रहा है। चार ऑस्कर जीतने वाली ये फिल्म उन्नीस सौ पचपन में बनी थी। दुनिया भर में भारत का गौरव बढ़ाने वाली इस फिल्म के प्रदर्शन से कुछ लोग आहत हो रहे हैं, हर्ट हो रहे हैं। क्या आप भी आहत हो रहे हैं? कमेंट में बताइएगा। चलिए अब अगली खबर की बात कर लेते हैं जो राहुल गांधी और चीन से जुड़ी हुई है। हाल फिलहाल में राहुल गांधी ने चीन की तारीफ की है और इस देश का मीडिया लगा हुआ है कि देखिए राहुल गांधी विदेश की धरती पर जाकर चीन को सपोर्ट कर रहे हैं, चीन के बारे में बहुत अच्छी बातें कर रहे हैं, फलाना ढिकाना चिंकाना। लेकिन राहुल गांधी ने जो कहा वो मैं आपको सुना देता हूं। तो राहुल गांधी ने कहा कि आप चीन में जिस तरह का इंफ्रास्ट्रक्चर देखते हो, रेलवे एयरपोर्ट देखते हो, ये सब कुछ प्रकृति से जुड़ा हुआ है। नदी की ताकत है, चीन प्रकृति के साथ मजबूती से जुड़ा हुआ है। वही बात जब अमेरिका की आती है तो खुद को प्रकृति से बड़ा मानता है। यही बताने के लिए काफी है कि चीन शांति में कितना ज्यादा दिलचस्पी रखता है। इसके अलावा राहुल ने चीन को लेकर यह भी कहा कि वहां पर सरकार एक कॉरपोरेशन की तरह काम करती है, उस वजह से हर जानकारी पर सरकार की पूरी पकड़ रहती है। उनके मुताबिक इस समय भारत और अमेरिका में ऐसी स्थिति नहीं है। राहुल ये भी मानते हैं कि इसी वजह से चीन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के मामले में इतना आगे बढ़ गया है। बस इतनी सारी बातें राहुल गांधी ने की हैं। तो दरअसल बीजेपी समर्थित लोग, बीजेपी के नेता, देश का मीडिया बताने में लगाओ कि देखिए राहुल गांधी चीन को किस तरह सपोर्ट कर रहे हैं, विदेशी धरती पर कहीं ना कहीं भारत को कमजोर करने की कोशिश कर रहे हैं, बहुत सारी बातें और। लेकिन मैं ऐसा मानता हूं, ये मेरी पर्सनल ओपिनियन है कि उन्होंने चीन की रणनीति का जिक्र किया है, उसके द्वारा यानी कि चीन के द्वारा किए गए विकास की बात की है। पश्चिम देशों की विचारधारा पर भी उन्होंने कहीं ना कहीं विस्तार से बात की है। इसमें सपोर्ट जैसी मुझे कोई बात नजर नहीं आए। खैर, मैं आपको एक छोटा सा वीडियो दिखाता हूं और वो वीडियो बहुत सारी बातें अपने आप में क्लियर कर देगा। मोदी जी का वीडियो है।
मैं चुनाव जीत के आया और राष्ट्रपति जी का मुझे टेलीफोन आया तो उन्होंने टेलीफोन के अंदर इस बात का उल्लेख किया। उन्होंने बराबर अध्ययन करके रखा था कि आखिर मोदी चीज क्या है।
और उन्होंने मुझे फोन पर मेरे जन्म स्थान का वर्णन किया। मुझे बड़ा आश्चर्य और आनंद भी हुआ। बाद में वो भारत आए तो उनकी इच्छा थी मेरे गांव जाने की, लेकिन वो गुजरात आए, गांव तक तो नहीं जा पाए थे क्योंकि वो अहमदाबाद से 80-90 किलोमीटर दूर है, समय का अभाव था। लेकिन उन्होंने मुझे एक और बात बताई। उन्होंने कहा तुम्हें मालूम है? मैंने कहा क्या? बोले ह्यूएन संग जो हिंदुस्तान में रहे, तुम्हारे गांव में रहे, और वहां से जब वो वापस आए तो वे मेरे गांव में आए थे, शियान में आए थे, और वहां पर एक बहुत बड़ा बुद्ध मंदिर बना हुआ है। और कल वो मुझे वहां ले गए और ले जाकर के मुझे ह्यूएन संग की लिखी हुई जो किताब थी वो दिखाई, और उसमें उन्होंने निकाल के रखा था कि देखो ये तुम्हारे गांव का नाम है, चीनी भाषा में लिखा हुआ था, और ये तुम्हारे गांव का वर्णन है।
चलिए दोस्तों, अब हम अगली खबर की ओर आ जाते हैं। तो भारतीय अरबपति व्यवसायी गौतम Adani के नेतृत्व वाले Adani समूह ने बताया है कि अमेरिकी asset management firm GQG partners ने उसकी चार कंपनियों में एक दशमलव आठ सात अरब डॉलर का निवेश किया है। जी हाँ, यानी कि Adani साहब के अच्छे दिन शुरू हो गए हैं और देश का मीडिया बताने लगा है कि इतने छलांग उनके शेयरों ने लगा दी है, उनकी कंपनी में इतना फायदा हो रहा है। बहुत सारी बातें आप जाकर गूगल पर देख सकते हो। तो Adani समूह पिछले चार पांच हफ्ते में गंभीर वित्तीय संकट का सामना कर रहा है, हम सभी को पता है। अमेरिकी forensic financial company Hindenburg research ने बीती चौबीस जनवरी को Adani समूह पर वित्तीय अनियमितता बरतने का आरोप लगाया था, ये सभी को पता है। और Adani समूह ने आरोपों का खंडन किया है। हालांकि इसके बाद भी Adani समूह के शेयरों की कीमतों में भारी गिरावट दर्ज की गई है, यानी कि उनके शेयर लगातार गिरे उसके बाद से। अब तक इस समूह के बाजार पूंजी में एक सौ पैंतीस अरब डॉलर का नुकसान दर्ज किया गया है। यह पहला मौका है जब Adani समूह ने हिंडनबर्ग रिपोर्ट आने के बाद किसी निवेश की जानकारी सार्वजनिक की है। चलिए अब हम अगली खबर पर आ जाते हैं। तो भारत अंतर्राष्ट्रीय बाजार से जिस औसत पर भाव पर कच्चा तेल खरीदता है, उसके मुकाबले रूस से आया क्रूड बीते साल जून में सोलह डॉलर सस्ता रहा। ये अंतर तेरह सौ दस रुपए प्रति बैरल है। बीते साल अप्रैल से इस साल मार्च के लिए औसत अंतर सात डॉलर यानी कि पांच सौ तिहत्तर रुपए प्रति बैरल से ज्यादा है। बीते महीने भारत ने अपनी जरूरत का लगभग उनचालीस फीसदी कच्चा तेल का आयात रूस से किया। इसके बावजूद करीब दस महीनों से पेट्रोल और डीजल के दाम स्थिर हैं, घट नहीं रहे हैं। इसके पीछे क्या वजह है, चलिए हम उन पर बात कर लेते हैं। इसके पीछे बहुत सारे तर्क दिए जा रहे हैं। तर्क ये है कि इंडियन ऑयल और भारत पेट्रोलियम और हिंदुस्तान पेट्रोलियम और डीजल के दाम दुनिया भर में पेट्रोल और डीजल की कीमतों के हिसाब से तय करती है, ना कि क्रूड के दाम के आधार पर। यूरोप जैसे बाजार में ईंधन काफ़ी महंगे हो गए हैं, लिहाजा भारत में इनके दाम ऊंचे हैं। दूसरा कारण ये बताया जा रहा है कि सरकारी ऑयल रिफाइनरी कंपनियां रूसी तेल के आयात से बचत का इस्तेमाल घाटा पाटने में कर रही है। इन कंपनियों का दावा है कि सरकार की तरफ से तय भाव पर रसोई गैस, एलपीजी जैसे प्रोडक्ट बेचने के चलते उन्हें नुकसान झेलना हो रहा है, पड़ रहा है। तीसरा कारण सरकारी नीति भी बताई जा रही है। कहा जा रहा है कि लागत से कम दाम पर रसोई गैस बेचने से कंपनियों को नुकसान हो रहा है और सरकार ने इस साल सिर्फ बाईस हजार करोड़ रुपए की सब्सिडी दी है। कंपनियों का दावा है कि वास्तविक नुकसान इसके दोगुने से भी ज़्यादा है, इसकी भरपाई उन्हें खुद करनी पड़ रही है। यानी कि मामला समझ रहे हो ना आप, जो तेल की कंपनियां हैं वो बहुत ज़्यादा खेल कर रही है और सरकार भी कर रही है। सरकार कितना टैक्स ले रही है, क्या नहीं ले रही है, ये आप सभी को पता है, बताने की ज़रूरत नहीं होना चाहिए। चलिए अब हम अगली खबर पर आ जाते हैं। तो देश में फरवरी महीने में बेरोजगारी दर सात दशमलव चार पाँच परसेंट रही, जनवरी में सात दशमलव एक चार परसेंट थी। अहम बात तो यह है कि शहरी इलाकों में बेरोजगारी दर आठ दशमलव पाँच पाँच से घटकर सात दशमलव नौ तीन परसेंट हो गई है, जबकि ग्रामीण इलाकों में दर छह दशमलव चार पाँच से बढ़कर सात दशमलव दो तीन पर पहुंच गई। यानी कि बेरोजगारी दर अब भी शहरों में ज्यादा ही नजर आ रही है। सीएमआईई के सर्वे के मुताबिक देश में सबसे ज्यादा बेरोजगारी दर राजस्थान और हरियाणा में है। हरियाणा में उनतीस दशमलव चार परसेंट, राजस्थान में अट्ठाईस दशमलव तीन परसेंट, छत्तीसगढ़ में जीरो दशमलव आठ परसेंट और मध्य प्रदेश में दो परसेंट के आसपास नजर आ रही है। यानी कि इन दो तीन राज्यों की स्थिति अच्छी बताई जा रही है। एक अन्य रिपोर्ट के मुताबिक पिछले वित्त वर्ष में ग्रामीण महिलाओं की स्थिति बेहतर रही और शहरी महिलाओं में बेरोजगारी दर सत्ताईस दशमलव नौ परसेंट तक थी, जबकि ग्रामीण महिलाओं में यह सिर्फ चार दशमलव पाँच परसेंट दर्ज हुई थी। वैसे मैं आपको बता देता हूं कि बेरोजगारी दर 45 साल का आंकड़ा ऑलरेडी क्रॉस कर चुकी है। बहुत ज़्यादा बेरोजगारी दर इस देश में फैल चुकी है। लोग रोजगार के नाम पर पता नहीं क्या-क्या कर रहे हैं, लेकिन उन्हें रोजगार नहीं मिल रहा है। एक और रिपोर्ट मैं आपको बता देता हूं, आपको और समझ आ जाएगा कि नौकरियां आखिरकार मिले तो मिले कैसे। केंद्र और राज्य सरकारों में नियुक्तियां एक साल में आठ परसेंट घटी है। राज्यों में भर्ती प्री कोविड से भी कम रही हैं। जी हाँ, केंद्र और राज्य सरकारों के एनपीएस डेटा के मुताबिक साल 2022 में पांच लाख पैंसठ हजार नए सब्सक्राइबर जुड़े। ये संख्या 2021 के मुकाबले 8% कम है। केंद्र सरकार की ओर से कुल एक दशमलव एक आठ लाख नए सब्सक्राइबर एनपीएस से जुड़े। इनमें बासठ दशमलव, माफ कीजिए, पैंसठ दशमलव दो परसेंट लोग 18 से 28 साल के बीच है। 2021 में ये औसत सड़सठ दशमलव आठ परसेंट थी। राज्य सरकारों की ओर से कुल चार लाख सैंतालीस हजार चार सौ अस्सी नए सब्सक्राइबर जुड़े। इनमें से तैंतीस परसेंट ही अठारह से अट्ठाईस साल के बीच है। ये औसत पिछले साल से दो परसेंट वैसे बढ़ा है, लेकिन रोजगार नज़र नहीं आ रहा है। आपको आ रहे हैं क्या? कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो ये तमाम चीज़ें हो रही है, होने के बाद भी सरकार कह रही है कि देश सब कुछ बेहतर हो रहा है, देश में चंगासी है। जिस तरह से देश 2012-13 में चल रहा था बेहतर था, मार्केट बेहतर कर रहा था, देश की इकोनॉमी बेहतर थी, पर कैपिटा इनकम भी कहीं ना कहीं ठीक-ठाक बढ़ी रही थी, यानी कि बहुत सारी चीज़ें पॉजिटिव हो रही थी। काश वो दिन लौट आए, वही काफ़ी है, क्योंकि हमारा देश का रुपया इतना पतला 2012-13 में नहीं था। हमारे देश में महंगाई इतनी ज़्यादा पेट्रोल डीजल पर उस समय नहीं थी, बेरोजगारी उस समय इतनी ज़्यादा नहीं थी, रसोई गैस उतनी महंगी नहीं थी जितनी अभी हैं। हम देख रहे हैं हाल फिलहाल में पचास रुपये बढ़ गए हैं, चुनाव ख़त्म हुए कि पचास रुपये ज़्यादा एलपीजी में बढ़ गए हैं। तो वही पुराने दिन अगर लौट आए तो काफ़ी है। आपको क्या लगता है, लौट के आएंगे या नहीं आएंगे? वैसे मुझे लगता है कोई भी सरकार आ जाए वो पुराने दिन शायद ही लौट के आ पाए, क्योंकि हर सरकार एक दूसरे की प्रोवर्जन होती है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। आपको क्या लगता है कमेंट में बताइएगा। ये था वीडियो कैसा लगा ये भी बताएं, जानकारी ठीक-ठाक लगी हो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। फिर मिलेंगे इस नए वीडियो में, तब तक के लिए आपके दोस्त को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।